Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे सलाद, वो भी डेकोरेट करेंगे बहुत ही इजी तरीके से और इजी फ्रूट और वेजिटेबल से। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक टमाटर पहले ले लिया और उसको जो उसका जो स्किन होता है ना उसको निकालेंगे और बिल्कुल लंबा पूरे टमाटर का इस तरह से स्किन निकालते जाएंगे, यानी कट करते जाएंगे पतला। तो देखिए यहाँ पे मैंने कट कर लिया और उसको इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। जैसे फोल्ड करते जाएंगे ना, पूरा जब फोल्ड कर लेंगे तो देखिए इस तरह से flower बन जाएगा। तो एक flower हो गया, बहुत ही इजी तरीके से मैंने बताया है। अब सेम तरीके से मैंने एक flower पहले से बना के रखा था, तो दोनों को मैंने प्लेट में रख दिया है। अब आगे क्या करना है मैं आगे दिखाती हूँ। तो इस तरह से देखिए मैंने रख लिया है। अब मैं एक कुकुम्बर ले लेती हूँ, खीरा, उसको हाफ कट कर लिया है और उसको देखिए इस तरह से ऊपर से कट करेंगे और दोनों तरफ कटा हुआ रखेंगे, यानी हाफ ऊपर से कट करेंगे और फिर उसके बाद पूरा कट कर लेंगे, अलग हटा लेंगे उसको। इस तरह से इसको हाफ कट करेंगे और उसके बाद इसको अलग हटा लेंगे। इसको हाफ कट करेंगे और इसके बाद इसको अलग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से कट कर लेंगे पूरे को। तो मैं सारे को, और ये टमाटर मैंने लिया है, आप या तो इस तरह से फोल्ड कर लीजिए और उसके बाद डालिए। जो स्किन बना काटा था ना उसी में से थोड़ा सा तोड़ा है और उसको या तो बिना फोल्ड किए हुए डालेंगे, बिना फोल्ड कर करके डाला है। अब मैं टमाटर ले लेती हूँ, तो स्किन नहीं निकालेंगे, बिल्कुल उसको कट करके डालेंगे। तो मैंने टमाटर को हाफ कर, हाफ कर लिया है और उसके बाद टमाटर को और हाफ कर लिया और उसको कट कर लेंगे। तो आप लंबा भी स्लाइस ले सकते हैं या आप जितना बड़ा खीरा है आप हाफ डालना चाहते हैं तो हाफ डालिए, तो पूरे डालिए। तो मैंने कट कर लिया है। अब देखिए इसको मैं खोलती हूँ खीरे को जो कट कर लिया था ना, और बीच में इस टमाटर को कट डाल देंगे। आप टमाटर डालिए या गाजर इस तरह का शेप कट करके डाल सकते हैं, तो आपको, या चुकंदर डाल सकते हैं अंदर, तो आपको जो आपके पास है आप उसको डालिए, या आपको जो अच्छा लगे जो आप उसको डाल सकते हैं। तो मैंने टमाटर को डाला है, यानी डिफरेंट कलर को, ताकि उसको देखने में अच्छा लगे। तो देखिए इस तरह से ये पूरे में टमाटर ये डाल दिया मैंने, तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब इसी सेम तरीके से मैं सारे को डाल करके प्लेट में रख लिया है। अब इसको करना क्या है, या तो आप इसके ऊपर चाट मसाला नमक डाल करके आप ऐसे भी खा सकते हो, ये भी बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ, तो प्लेट में मैंने दो flower रख दिया। अब उसके चारों तरफ इस तरह से जो टमाटर और कुकुम्बर को यानी खीरे को डेकोरेट किया था ना, उसको इस तरह से रखते जाएंगे। तो देखिए मैं इस तरह से रखते जा रही हूँ, कितना सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए, यानी सलाद की डेकोरेशन अच्छा लगे, तो आप मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अगर सब्सक्राइब किए हुए हैं तो उसके लिए thank you, और नहीं है तो आप कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आप नया वीडियो आगे देख सकते हैं अच्छे अच्छे। अब यहाँ पे मैंने मूली को पतले पतले स्लाइस में कट करके ले लिया है। आप यहाँ पे मूली के बदले गाजर भी कट करके डाल सकते हैं, या बीच में आप पोमेग्रेनेट यानी अनारदाना भी डाल सकते हैं। आप कुछ भी क्रिएटिविटी कर सकते हैं। तो मैंने मूली डाला। अब इसमें यहाँ पे देखिए धनिया पत्ता मैंने लिया है और उसको बीच में डाल देंगे, या धनिया पत्ता के बदले आप पुदीना पत्ता भी डाल सकते हैं।
तो आप इस तरह से या खीरे को भी कोई डिज़ाइन में कट करके इसमें डाल सकते हैं, गाजर को भी कट करके छोटे छोटे रख सकते हैं। तो मैंने कोरिएंडर लीव्स यानी धनिया पत्ता से डेकोरेट कर लिया इस तरह से रख करके, तो कितना सुंदर लग रहा है। तो है नहीं ईजी, बहुत ईजी। और बिल्कुल जो आप टमाटर और खीरा का खाते हो उसको बस कट करके डेकोरेट करना है, है तो वही मूली, तो बस डेकोरेट करके रख खाने से ना बिल्कुल खाना का टेस्ट भी बढ़ जाता है और देखने में मन भी खुश हो जाता है। तो आप इस तरह से सलाद बनाइए। और मैं एक और सलाद बताऊंगी आगे, एक और salad decoration बताऊंगी, बहुत ईजी है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने खीरा ले लिया है यानी कुकुम्बर, और उसको इस तरह से पतला पतला स्लाइस में कट करेंगे। या तो आपके पास स्लाइसर है तो आप उससे स्लाइस कर लीजिए। तो मैं इस तरह से स्लाइस कर लेती हूँ। तो आप या तो चाकू से कट कीजिए या तो आप स्लाइसर से स्लाइस कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने पतला स्लाइस किया है। आप जितना थिकनेस का उसको कट करना चाहते हैं उतना आप कट कर सकते हैं। तो मैंने उसी खीरे को साइड से लंबा इस तरह से कट कर लेंगे और उसको नाइफ से ही यानी चाकू से इस तरह से निकालते जाएंगे इसको स्टेम बनाने के लिए। बहुत ईजी है ना। फिर उसके बाद जो बचेगा खीरा उसको कट करके आप सलाद बना लीजिए। तो इसको इस तरह से कट कर लिया। उस सेम तरीके से मैंने दो पहले से ही कट कर रख रखा था। तो अब इसको रखेंगे प्लेट में। तो देखिए अब इसी तरीके से सारे को मैंने स्लाइस और कट करके रखेंगे। तो मैं पहले लीफ कट कर दिखाती हूँ कट करके। तो मैंने एक पतला स्लाइस ले लिया, उसको इस तरह से कट करेंगे और उसको देखिए इस तरह से मैं दिखाती हूँ कैसे लीफ बनाएंगे यानी पत्ती बनाएंगे इसका। तो इस तरह से मिला देंगे तो ये पत्ती जैसा हो गया। तो उसी तरीके से मैंने कट करके रख लिया है। टमाटर को भी छोटे छोटे पीस में रेड कलर का कट कर रखा। अब इसको डेकोरेट करेंगे। तो मैंने इस पर प्लेट पे रखा है स्टेम को और फिर उसको नीचे जो जैसे मीठी बनाते हो या बेस बनाते हो ना, तो आप कुकुम्बर से या आप कोरिएंडर यानी धनिया पत्ता से या ये पुदीना पत्ती से नीचे डेकोरेट कर सकते हैं। लेकिन मेरे पास नहीं था पुदीना पत्ता तो मैंने नहीं खीरा से ही बना रही हूँ। और इसको स्टेम को भी रख देंगे जो पतला पतला काटा था, और flower के लिए उसी स्लाइस से बनाएंगे। बस बिल्कुल इजी है, कुछ भी नहीं बाहर से लाना और कुछ भी कॉस्टली चीज़ नहीं लाना। तो बस घर में जो सामान है आप उससे कट बना सकते हैं। या आप इस तरह से जब जैसे मैंने खीरा काटा है, आप गाजर को भी पतला पतला कट करके डेकोरेट कर सकते हैं, इस तरह से flower जैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस तरह से रख दिया और उसके ऊपर टमाटर को गोल कट करके रखा है। आप उस पर अनारदाना भी रख सकते हैं या चुकंदर को छोटा पीस कट करके रख सकते हैं। तो मैंने इस तरह से रख दिया है टमाटर को और मैं एक flower और बना रही हूँ देखिए इधर, और उसको स्टेम लगाएंगे। इसमें लीफ नहीं लगाएंगे ताकि आपको बिना लीफ का भी लगे कि हाँ वो भी अच्छा लग रहा है। आप लगाना चाहते हैं लीफ तो लीफ भी लगा सकते हैं, नहीं पत्ती भी लगा सकते हैं। अब इसमें पत्ती मैं लगा के दिखाती हूँ जो मैंने खीरे से ही कट किया है। आप उसके पत्ती के बदले आप जैसे पुदीना पत्ता को भी रख सकते हैं, छोटे छोटे पुदीना पत्ता, तो आपको लीफ बन जाएगा, कोई कट करने का ज़रूरत नहीं। तो आपको जो अच्छा लगे उस तरह से आप कर सकते हैं। मैंने कुकुम्बर को यानी खीरे को ही कट करके मैंने रखा है। तो इस तरह से मैंने लीफ भी बना लिया है।
तो देखिए इस तरह से हाफ हाफ जो कट किया था उसको रखते जाएंगे तो लीफ बन जाएगा। तो लग रहा है ना बहुत ही खूबसूरत। आप एक प्लेट पे इस तरह से रख दीजिए और जब भी आपको मन करे, जैसे डिनर अच्छे से करना है या कुछ भी पार्टी है, तो इस तरह से आप एक तरफ रख दीजिए, बिल्कुल रौनक ही बढ़ जाएगा। और अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो क्या करना है फ्रेंड्स, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।